हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे पुरानी कुर्ती से प्लाजो। मेरे पास देखिए ये इस टाइप की एक कुर्ती है और इसका ना फैब्रिक बहुत अच्छा है। सिर्फ इसका देखिए बैक पार्ट में टॉप वाला जो पार्ट है ना, वहाँ से ये फटी हुई है। तो एक साइड से अगर फटी होती तो इसमें हम रफू कर सकते थे, लेकिन इसमें तीन से चार जो है ये देखिए छेद पड़ चुके हैं, जो कि अब किसी काम की रही नहीं है। पर मैं फिर से इसको रीयूज़ करूँगी, इसका प्लाजो मैं बना लूँगी और फैब्रिक इसका अच्छा है तो बहुत ही अच्छी प्लाजो जो है इस कुर्ती में हमारी बन जाएगी, क्योंकि इसमें देखिए आगे चुन्नट जो है पड़ी हुई है। सबसे पहले इसको हम कट कर लेते हैं। देखिए टॉप पार्ट को हमने कट कर लिया है, इसके बाजू को भी हमने ले लिया। बाजू से हम मियानी डाल सकते हैं या हमारी लेंथ कम होती है तो वो भी हम इसमें डाल सकते हैं। तो पहले अब देखिए इसको हम प्रेस कर लेंगे और इसमें जो बीच में पट्टियाँ थी, क्योंकि नायरा कट स्लिट इसमें आगे से डला हुआ था, तो वो भी मैं निकाल के उसमें भी प्रेस कर लूँगी अच्छे से। तो उधेड़ के देखिए मैंने इसमें प्रेस कर लिया है और अब इसको देखिए ये एक पार्ट है और ये दो पार्ट है। तो लेंथ हम देख लेंगे कितनी इसमें लेंथ हमारी कम है या पूरी है। तो ये थर्टी फोर इंच का है और थर्टी फोर मुझे तैयार चाहिए, बट मुझे थर्टी सेवन इंच का चाहिए। तो जो बीच की पट्टी थी, ये देखिए ये जो पट्टियाँ थी, इसको हम ऊपर जोड़ में लगा लेंगे और जो इसका बाजू था उसका हम मियानी डाल लेंगे। तो इस तरीके से हम रख लेंगे। देखिए मैंने इसमें इस तरह से देखिए डबल फोल्ड है, अब फोर फोल्ड इसको हम ऐसे कर लेंगे। तो फोर फोल्ड मैंने कर लिया है और बाजू देखिए ये हम मियानी में ले लेंगे। तो ओपन वाली साइड को ये देखिए इसको मैंने ये आपको मैं दिखा देती हूँ कि किस तरह से हमें रखना है। ये बंद वाली साइड है तो इसको हम यहाँ पे इस तरीके से रख लेंगे। सेटिंग जैसे भी आपके कपड़े की होती है वैसे रख लेंगे। यहाँ पे ले लेंगे प्लाजो की मूरी, तो जितनी भी आपको मूरी लेनी है आठ इंच नौ इंच तो वो ले लेनी है हमें। और यहाँ से जो कपड़ा बचेगा उसका हम जोड़ लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ से भी हमारा कपड़ा बचेगा। तो अब हम कमर ले लेते हैं। तो कमर देखिए जितनी आपकी कमर है उसका फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें चार इंच हम लूज़ ले लेंगे। तो इतनी मेरी देखिए यहाँ पे ये आ रही है, तो इसमें अब लूजिंग ले लेते हैं। तीन इंच भी ले सकते हैं, अगर आपके पास कपड़ा कम है तो चार इंच भी ले सकते हैं। अब नीचे को ले लेंगे हम आसन। तो पंद्रह इंच का आसन मैं नीचे मार्किंग कर रही हूँ, ये देखिए इस तरह से। तो ऊपर से देखिए मेरा ये कंप्लीट है। तो म्यानी को मैं फिर से थोड़ा नीचे कर लूँगी।
और ये वाली जो मियानी है ना, बिल्कुल नए तरीके से देखिए मैं डालने वाली हूँ, क्योंकि जहाँ पे मुझे जितना घेरा चाहिए मैं उतना ही लूँगी। तो यहाँ से देखिए आसन की गोलाई के लिए मैंने आगे को ले लिया है साढ़े तीन इंच। तो ये देखिए अब यहाँ पे हम देंगे आसन की गोलाई। तो मैंने थोड़ा सा ऊपर करके रख लिया है ताकि सिलाई में भी हमारा दबेगा ना, इसलिए। तो यहाँ से देखिए अब इस तरीके से आसन की गोलाई मैंने दे ली। ये देखिए ऊपर से मेरा ये पूरा कंप्लीट है, सिर्फ यहाँ आसन की गोलाई से ही आ, कम पड़ रहा था। तो बस ये देखिए अब यहाँ से भी हमारा देखिए मियानी का जो थोड़ा सा घेरा है ना आएगा। अगर यहाँ से अगर कम हो जाता है ना तो फिर टाइट हो जाता है। तो इस तरीके से भी देखिए ये मियानी डलती है और बिल्कुल नई तरीके से हमने इसमें मियानी देखिए बनाई है। और ज़्यादा एक्स्ट्रा कपड़ा हमने बिल्कुल भी नहीं लिया है, बस जहाँ से ये कम हो रहा है ना वहीं से हमने ये यूज़ किया है। सीधी सिलाई हम यहाँ पे लगाएंगे और बहुत ही अच्छी घेरदार जो प्लाजो है ना हमारी बन जाएगी, क्योंकि ऊपर से घेरा मेरा कंप्लीट था। तो ये देखिए यहाँ से ये बंद साइड आ रही है ना, तो इसको हम अलग कर लेंगे। और लंबाई अगर कम है तो यहाँ से देखिए ये कपड़ा हम नीचे यहाँ पे अलग लगा सकते हैं, ये वाला कपड़ा भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो लेंथ का इस तरह से आपकी पूरी फिर हो जाएगी। तो अब चलिए सिलते हैं। सबसे पहले हम मियानी को ही स्टिच करेंगे। ये जो मियानी है यहाँ पे है, इनको हम इसके साथ जो है स्टिच कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मियानी को मैंने स्टिच कर लिया है। कुछ इस तरीके की मियानी हमारी डलती है और बहुत अच्छा तरीका है ये मियानी डालने का ना। इसमें बिल्कुल भी आपको टाइट थाई से जो है ना बिल्कुल टाइट नहीं होगा, क्योंकि प्लाजो अगर टाइट होते हैं ना तो ज़्यादातर अक्सर थाई से होते हैं और फिर अगर टाइट हो तो प्लाजो फट जाती है। तो नीचे से भी देखिए मैंने इसको मूरी को इस तरह से फोल्ड कर लिया है और बिल्कुल ही पता नहीं चल रहा है कि इसमें हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया है। अब आसन को जोड़ के इसमें हम लगा लेंगे इलास्टिक। तो इलास्टिक जितनी आपकी कमर है उसकी तीन इंच कम हमें इलास्टिक लेनी है, या कमर के अराउंड नाप के भी आप इलास्टिक जो है ले सकते हैं। तो देखिए जी इलास्टिक भी मैंने लगा ली है और बीच में एक सिलाई पक्का करने के लिए अब मैं लगा रही हूँ, जो खींच के लगाते हैं इस तरह से। और ये देखिए फ्रेंड्स, इतना हमने स्टिच कर लिया है और बिल्कुल पता नहीं चल रहा है कि हमने ये पुरानी कुर्ती से प्लाजो बनाया है। अब फाइनल सिलाई इसमें हम यहाँ पे लगाएंगे और बहुत ही अच्छी घेरदार प्लाजो हमारी बनके तैयार है। तो ये देखिए पुरानी कुर्ती से इस तरह से मैंने ये प्लाजो सिली है और यहाँ पे देखिए इधर हमारा सिर्फ म्यानी दिख रही है और कहीं भी हमारा जोड़ इसमें बिल्कुल नहीं दिख रहा है और बहुत अच्छी प्लाजो बनी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और यूट्यूब पे देख रहे होगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और फेसबुक पे देख रहे होगे तो फॉलो ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इसकी लेंथ मैं आपको बता देती हूँ कितनी है। तो ये देखिए पूरी तैयार लेंथ हमारी इतनी आई है। लास्ट तक देखने के लिए thank you.